थाना बरसाना छित्र के आसपास आए दिन गौ तसकरों द्वारा गौवंसों की तसकरी की घटनाई सामने देखने को मिल रही है 20 दिन पहले दी एक टाटा 407 और एक आल्टो गाड़ी में 3 गौवंस मेवात के नजदीक से मुक्त कराए गए थे वहीं 20 दिन से तलास कर रहे गौवंस तसकरों को शनवार को अलसुवे साड़े 3 वजे गौरक्षक दलने पुलिस के सहयोग से नंद बैठक कामा वाईपास मार्ग नंद गाउं से टाटा 407 में बेरेमी और असाहे अवस्था में बनी पड़ी आठ गायों को मुक्त कराया सभी गौवंसों को माता जी गौसाला पहुंचाया गया आए दिन गौवक्तों के द्वारा अपनी जान पर खेल कर गौवंसों को बचाया जा रहा है वहीं गौवतसकरों से गौवक्तों को अपनी जान माल का नुखसान भी उठाना पड़ता है अगर सरकार कोई ठोस कदम नहीं उठाती तो गौवतसकरों के होसले बढ़ते रहेंगे राजिस्तान की सीमा के पास ही मेवात इलाका होने के कारण उत्तर प्रदेश पुलिस उचित कारवाई नहीं कर पाती इस कारण गौवतसकर अपनी तसकरी करने में सफल हो जाते हैं उत्तर प्रदेश सरकार के साथ साथ राजिस्तान सरकार को भी गौरक्षा के लिए कोई ठोस कदम उठाने की आवशकता है